आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, question is इनमें से कौन सा कंपाउंड पैरामैग्नेटिक इन नेचर का sulphur के एलोट्रॉप्स गिवन है, alpha sulphur, beta sulphur, S two, S two का हमें यहाँ पे गिवन है गैसियस। तो देखो यहाँ पे जो हमारे पैरामैग्नेटिक है, मतलब जहाँ पे पेयरिंग नहीं हो रही, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। तो जो मेरे अल्फा sulphur है और beta sulphur है ये प्रेजेंट होते हैं एस की फॉर्म में, ठीक है। तो यहाँ पे ये हमारे रहते हैं डायमैग्नेटिक। और जबकि जो मेरा S2 है, यहाँ पे S2 के केस में क्या होता है, डायएटॉमिक sulphur ये एग्जिस्ट करता है S2 in the vapour phase, जो मेरा क्या होता है, दिस इज पैरामैग्नेटिक। ये थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, हम इसको एक्सप्लेन करते हैं। S2 का पैरामैग्नेटिक कैसे है, पर जो इसके एलोट्रॉप्स हैं ये हमारे रहते हैं डायमैग्नेटिक। तो यहाँ पे होता क्या, अगर मैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन sulphur एटम की बात करें तो one S two, two S two, two P six, three S two, three P four, कितना हो गया, टेन, ट्वेल्व, सिक्सटीन, सिक्सटीन होता है। तो अगर हमें S2 की बात करनी है तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, यहाँ पे हमारे पास इसका हो जाएगा हमारे पास थर्टी टू। सल, हर sulphur के पास सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन्स होंगे, तो S2 मॉलिक्यूल के पास कितने हो गए मेरे, थर्टी टू इलेक्ट्रॉन्स। तो अगर मैं इसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की मैं बात करूं S2 के केस में, तो आपको पता है one S, two S, two P का तो सिमिलर रहेगा, ठीक है ना, ये तो आपको पता है। अब मैं थ्री एस से ड्रॉ करती हूँ तो थ्री एस ये हो जाएगा मेरा थ्री एस, थ्री एस। यहाँ पे अगर हम इसका शो करें तो ये कितना हो जाएगा, ये ऊपर जाएगा, ये हो जाएगा मेरा सिग्मा स्टार और नीचे ही सिमिलरली सिग्मा, ठीक है। ये एटॉमिक ऑर्बिटल्स हैं और ये बीच वाली मेरी मॉलिक्यूलर एटॉमिक ऑर्बिटल्स। और अगर मैं ऊपर बात करूं तो देखो यहाँ ड्रॉ कर देते हैं थ्री पी के ऑर्बिटल्स, वन टू थ्री फोर, और यहाँ हो जाएगा वन टू थ्री फोर। तो यहाँ पे ये ऐसे फिल होंगे और फिर ऊपर हमारा सिग्मा स्टार जाएगा। जस्ट एक रफ डायग्राम है, एक थोड़ा सा और क्लियर बना सकता है मैं इसे। इसको यहाँ पे ज्वाइन कर लो और ये मेरा ऑलमोस्ट यहाँ ज्वाइन हो जाएगा। फिर नीचे भी सिमिलरली और नीचे यहाँ पे ये, ठीक है। तो देखो इलेक्ट्रॉन्स की फिलिंग की बात करूँ तो नीचे सिग्मा में दो गए, कितने हैं, फोर और फोर एट, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, ये हमारे पाई हो गई और ये हो जाएगी एंटी बॉन्डिंग की।
तो पहले वन वन जाएगा और फिर सिग्मा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये है हमारे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स S2 के केस में, जो हमें क्या बता रहे हैं, जो हमें इसका पैरामैग्नेटिक नेचर शो कर रहे हैं। तो वेपर फेज sulphur एग्जिस्ट करता है एज द S2 molecule, और S2 molecule के पास मेरे क्या है, दो unpaired electrons in the anti bonding of 3p orbital and hence it exhibits what, paramagnetism. ठीक है, ये हमें paramagnetism फिर शो करता है। और फिर अगर यहाँ पे देखो टू पी सिक्स के केस में तो क्या होता है, यहाँ पे हमारा टू पी सिक्स होगा तो ये तो सारे फिल हो जाएंगे इस केस, इसलिए जब हमारे जो ये वाले होते हैं इनके एलोट्रॉप्स वो तो एटम के फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, तो ये डायमैग्नेटिक होता है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरा S two gas, diatomic molecule S two, ये हो गया पैरामैग्नेटिक। ठीक है, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।